सो फ्रेंड आज इस वीडियो में बात करेंगे मेसो पर अंसर्विसेवल प्रोब्लेम के बारे में किस तरीका से ये प्रोब्लेम को ठीक किया जा सकता है और क्यूं ये प्रोब्लेम आ रहा है तो पुरा वीडियो को एन तेक देखिए और दोस्तों में आपको गरेंटे दे सक देख रहे हैं टेक माइन में टूटूब चैनल दोस्तों चनल पर पहली बार आया तो चनल को सब्सक्राइब करने ना भूलें कि इसी चनल पर आपको मेसो कर लेक्ट हरते रहे की वीडियो मिलता है और आगे भी मिलता रहेगा बात करते हैं दोस्तों मैंट टॉपिक के उपर आपको मेसो अप्लिकेशन ओपन कर लेना होगा ओपन करने के बाद आपको कुछ १ेकर एंटरफेस देखने को मिलेगा दोस्तों आभी आपको क्या करना है आपको गलदी करते हैं जिसके वज़ए आपको यह प्रॉब्लेम आता है तो आपको प्रॉब्लेम practicing आअथा तो अ इस जगा से किसी भी एक साइज पर क्लिक कर लिया हूँ आपको थोड़े नीचे आना है नीचे आने के बाद दोस्तों देखिए इस जगा से लिखा है कि चेक डिलिवरी डेट इस जगा से दखिए सो हो रहा है कि चेक डिलिवरी डेट और नीचे आपको लिखा कि एंटर डिल लिया हूं आप देख सकते अभी आपको क्या करना इस ज SIसे कोई बी प्रीवरी इस थारिक को यह technology होजगा यानि pendant बीना किसी Error से यह बता रहा है कि यह जो प्रोडक्ट ऐवलेबल है हमारे एरिया में यानि कि प्रोडक्ट बहुत यह आजाएगा रहा है कि इस जगह से हिए पिन को डाल रहे है तो बता रहे कि on serviceable, तो वह एक कट्षितरी चल रहा है जानते का आभी कवीड का समय है तो आफ ही यह कवीड का जो टाइम में बहुत सारा ऐसा इलका है जो जगह है जिस जगह से आभी डिलीवरी वोई नहीं पहुंच पा रहा है जिसके बज़े से इस जगह से यह जो प्रोब्लेम अनसर्विसेबल प्रोब्लेम आ रहा है यह एक रिजन हो सकता है और दूसरा जो रिजन हो सकता है कि दूस्त आप ऐ यहाँ के जगह से डिलिवरी वोई जाने का मतलब कुछ दिकत है कुछ प्रोलेम है जिसके बुझाज यह लिख रहη है अगर आपको बहुत ही जरूरुत का product हो तो आपको क्या करना है आपका जो area छोड़े की आपको जो रिष्टेदार का area है उस जगह का आपको pin code डाल लेना है और देखना कि उस जगह से उस product को delivery होने में कोई problem आ रहा है यह नहीं अगर नहीं आ रहा तो उस जगह से आप उस product क को ले सकता आप इस तरीके से कर सकते ठीक है तो अभी आपका मन में ऐसा doubt हो रहा है कि अगर मेरा अगर खुद का product हो तो मैं यह कर लूँगा लेकिन जो मेरा customer का product रहेगा वह मैं क्या करो तो दोस्तों इस जगह से मैं आपको वैसा ही एक तरीके बतारों कि आपको वैसा ही क कोड की जगह में रहता है तो आपको उसका area में आपका product को भेजना होगा फिर उस जगह से आप इस product को receive कर लेंगे बाद में job delivery हो जाएगा आप इस तरीका से कर लेंगे दोस्तों अभी आपका मन में और एक doubt चाहर रहा है कि ऐसा करने से तो बहुत दिक्कत परिशनी होगा तो मैं यह नहीं कर पाऊंगा दोस्तों मैं कहना चाहूंगा कि ऐसा problem कुछ भी नहीं आएगा क्योंकि दोस्तों यह जो problem है यह बहुत कम problem आता है ज्यादा से यह problem नहीं आता है यह एक दो आता है तो अगर एक दो अगर ऐसा customer आपका मिल जाता है तो आपको यह manage करना होगा इसके अलबा और कोई रस्ता नहीं है ठीक है तो आप इस तरीका से करके आपना जो product यह मंगवा सकते है या तो आपको customer के पास आप भेज सकते है ठीक है तो फ्रेन उम्मिद करता हूँ कि आपका जो यह problem है इस तरीका से करने से solve हो जाएगा फिर भी अगर कोई अगर दिक स्क्राइमा तरम